हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक फाइनेंशियल सेक्टर के स्मॉल कैप तथा हाई रिस्क स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को पूरा देखें ताकि इस स्टॉक की कंप्लीट जानकारी आपको मिल सके। तो ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Wow Invest में आपका दिल से स्वागत है। यहाँ पे मार्केट मूड इंडेक्स देख सकते हैं, अभी फियर के जोन में ही है। तो यहाँ जब भी इंटर करता है तो बिल्कुल बाइंग आप बेहतर निडर होकर के बाइंग करें, क्योंकि ये एक्सट्रीमली फियर का जोन है और इस सेक्टर में आने के बाद मार्केट में अचानक गिरावट आती है। तो इस चीज़ को अभी अपने ध्यान में रखें आप। तो ये स्टॉक है दोस्तों एंजल वन लिमिटेड और यहाँ देख सकते हैं करंट रेट दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये का दिखा रहा है। पिछले पाँच दिनों में देख सकते हैं चौदह से पंद्रह परसेंट की गिरावट पे अवेलेबल है। पिछले एक माह में भी बारह परसेंट करीब गिरावट दर्ज किया है। पिछले छः माह में देख सकते हैं अस्सी परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है और ये गिरावट का देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से गिरावट शुरू किया है कंपनी ने। साल की शुरुआत से देख सकते हैं उन्नीस से बीस परसेंट की गिरावट पे अवेलेबल है कंपनी और पिछले एक साल का रिटर्न देख सकते हैं एक सौ तैंतालीस परसेंट का जनरेट किया है और पिछले पाँच साल का रिटर्न देख सकते हैं एक सौ छत्तीस परसेंट का जनरेट किया है। तो चूँकि कंपनी अभी दो हज़ार इक्कीस में ही लिस्ट हुई है, वो भी लिस्टिंग डिटेल भी हम देखेंगे और वहाँ से देख सकते हैं आप कैसे स्मूथ यहाँ से एक साइड वेज में जनरेट किया, दो हज़ार की लेवल को यहाँ पे क्रॉस किया है और 2000 से 3000 के ऊपर गई है और यहाँ पे सस्टेन कर, नहीं कर पाई है। तो फर्दर उसको हम सपोर्ट लेवल वगैरह भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, लिस्टिंग के बाद से उनसठ परसेंट के करीब रिटर्न जनरेट किया था कंपनी ने 2021 से 22 में। और फर्दर देखिए यहाँ पे, और वहाँ से देख सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग है ये और कंपनी में गिरावट दर्ज हुआ है तो छत्तीस परसेंट के करीब गिरावट दर्ज किया है। और ये गिरावट देख सकते हैं दोस्तों सैंतीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, इस तरह से ये गिरावट कहाँ तक रही है आप देख सकते हैं पैंतालीस परसेंट तक गिरावट दर्ज किया है कंपनी ने। ये उनतालीस है ना, सैंतीस, ये पूरा गिरावट का जोन रहा है। तो ये जितने भी जोन रहे हैं दोस्तों, ये सारे गिरावट के और खरीदारी के बेहतर जोन रहे हैं। और यहाँ से रिटर्न भी आप देख सकते हैं कितना बेहतर कंपनी मूवमेंट दिखाया है। यहाँ देख सकते हैं इस जोन में जिसने भी खरीदारी किया उसका रिटर्न देख सकते हैं दो सौ तिरपन यानी कि ढाई गुना आपके पैसे को कर चुकी है। जबकि यही पूरा एक यहाँ से लिस्टिंग आप देख सकते हैं एक सौ छत्तीस परसेंट का ही रिटर्न जनरेट किया है। जो भी कंपनियां दोस्तों गिरावट में खरीदारी करने का बेनिफिट आप देख सकते हैं कितना बेनिफिट होता है और यहीं से यहाँ तक का रिटर्न आप देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये कितना गिरावट का दर्ज किया है एक हज़ार उनसठ रुपये के करीब। तो ये सारा एक हज़ार के रेंज में रही है और यहाँ से आप देख सकते हैं अभी कितना हाई लगा है इसने। यहाँ का अमाउंट देख सकते हैं तीन हज़ार सात सौ चौवालीस का यहाँ पे अमाउंट जनरेट किया है। तो यहाँ एक हज़ार यानी तीन गुना आपके पैसे को यहीं पे तीन से साढ़े तीन गुना कर चुकी है। जो लोग यहाँ पे डीप में खरीदारी किए होंगे उनका बेनिफिट उनको मिल रहा होगा। और यहाँ पिछले छः माह के चार्ट में भी देख सकते हैं दोस्तों, ये 2000 के लेवल को कंपनी ने यहाँ पे क्रॉस किया है। ये जो 2000 का लेवल है इसको क्रॉस किया है और फिर फर्दर 3000 के लेवल को भी क्रॉस किया है, बट ये 3000 के लेवल को सस्टेन नहीं कर पाई है और यहाँ से जाने के बाद ये गिरावट दर्ज हुई है। तो ये गिरावट दोस्तों इस जोन में रहती है। अगर ये सपोर्ट लेवल मजबूत यहाँ पे जनरेट होता है, वहाँ पे भी आकर के कंपनी अगर सस्टेन करती है तो इस जोन में खरीदारी के लिए आप विचार बना सकते हैं। First S I P, second S I P, इस टाइप से आप खरीदारी कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिस्टिंग डिटेल देख सकते हैं, पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस को लिस्ट हुई थी और लिस्टिंग प्राइस देख सकते हैं दो सौ पचहत्तर रुपये के करीब था। इशू में आपको मिला था तीन सौ छः रुपये में। तो यहाँ तो लिस्टिंग होने के बाद घाटे में लिस्टिंग हुई है और यहाँ से आप देख सकते हैं 2950 के करीब चल चल रही है, 3900 का हाई लगा चुकी है। और अच्छे जो यहाँ पे इशू प्राइस है देख सकते हैं उससे 800 परसेंट के रिटर्न जनरेट किया है और लिस्टिंग प्राइस से नौ सौ बहत्तर परसेंट के, यानी एक हज़ार दस गुना करने वाली है पैसे को। तो आप इस पर विचार बना सकते हैं। तो यहाँ पे कंपनी के अबाउट सेक्शन में देख सकते हैं, Angel One Limited is a diversified financial service company and is primarily engaged in the business of stock, commodity, currency broking, institution broking and providing margin trading facility, depository service and distribution of mutual fund और लेंडिंग, इस तरह से corporate agent of insurance companies. इस तरह से दोस्तों इस सेक्टर में काम कर रही है और ये अभी इसका फ्यूचर और बेहतर है और लोग जुड़ते जा रहे हैं। यहाँ पे मार्केट कैप देख सकते हैं चौबीस हज़ार पाँच सौ चौबीस करोड़ के करीब है। करंट प्राइस दो हज़ार नौ सौ इक्कीस है, हाई इसने लगाया है तीन हज़ार नौ सौ का एंड लो लगाया है नौ सौ निन्यानवे का। स्टॉक का पे देख सकते हैं तेईस रुपया तीन पैसे के करीब है। बुक वैल्यू तीन सौ ग्यारह रुपये है। डिविडेंड यील्ड भी है, डिविडेंड अच्छा प्रोवाइड कर रही है दोस्तों one point three six percent. और आर ओ सी देख सकते हैं फोर्टी फोर परसेंट के करीब है। आर ओ ई देख सकते हैं forty seven point one percent के करीब है। फेस वैल्यू टेन का है तो फर्दर इसमें आपको स्प्लिट का फ़ायदा मिलेगा। जब भी कंपनी अपने फेस वैल्यू को टेन के बजाय वन में करती है तो आपको दस गुना बेनिफिट मिलेगा। आपके पास अगर दस क्वांटिटी में शेयर होंगे तो आपको हंड्रेड क्वांटिटी में शेयर हो जाएंगे। यहाँ पिछले एक साल के चार्ट को हम देखते हैं जिसमें पचास दिन के डी एम ए और दो सौ दिन के डी एम ए को देखते हैं। तो यहाँ भीतर जोन बना था दोस्तों और जैसे ही इसने क्रॉस किया यहाँ से अच्छा मूवमेंट दिखाया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ दिन के डी एम ए के नीचे आता है तो बिल्कुल बल्क बाइंग के लिए प्रीफर करें। और जब भी ये पचास दिन के डी एम ए को सपोर्ट बनाता है तो उस टाइम आप एवरेजिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी एट प्रेजेंट क्या पोजीशन बन रही है, पचास दिन के डी एम ए को नी, के नीचे आ गई है। तो यहाँ आप फर्स्ट एस I P जैसा कि हम सपोर्ट लेवल में डिस्कस कर, करेंगे, first S I P second S I P इस टाइप से आप लगा सकते हैं। अब जैसे कि इसमें ऐसा नहीं है दोस्तों कि जैसे आपने सुना या देखा जा करके तुरंत इन्वेस्ट करें, आप उसमें बनाए कि इस स्टॉक में कितने परसेंट की गिरावट हो रही है। जैसे चालीस परसेंट की गिरावट दर्ज किया था कंपनी ने, तो यहाँ आप मान के चलें कि यहाँ से चालीस परसेंट की गिरावट हो सकती है। बीस परसेंट के लगभग गिरावट अभी ऑलरेडी दर्ज कर चुकी है। तो यहाँ पे आप फर्स्ट और सेकंड एस I P दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और उसका आप कंपाउंड वे में लगा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने अभी दो शेयर खरीदा तो फर्दर आप उसे चार शेयर खरीदें और जैसे भी तीस परसेंट की गिरावट दर्ज करें तो छः शेयर या आठ शेयर खरीद सकते हैं। तो फर्दर चालीस परसेंट की गिरावट दर्ज होती है तो सोलह शेयर। इस तरह से आप क्वांटिटी जब कंपाउंड वे में उठाएंगे तो कंपनी अपने जो हाई लगा चुकी है तीन हज़ार नौ सौ का, वहाँ भी टच करके आती है तो आपको बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट मिलेगा। आप चाहे फर्दर होल्ड करें, आप चाहे फर्दर उसमें से प्रॉफिट बुकिंग कर लें, है ना। तो उस तरह से आप इसमें इन्वेस्ट करें और इन्वेस्ट करने से पहले आप अपना स्टडी ज़रूर कर लें। यहाँ कंपनी का प्रोज देख सकते हैं। Company is expected to give good quarter. Company has delivered good profit growth कितना 52.2 सी ए जी आर पिछले पाँच सालों से, तो कितना बेहतर सी ए जी आर यहाँ पे जनरेट कर रही है। Company has good return on equity, R O E track तीन सालों का आर ओ ई देख सकते हैं 44.1% के है। और company has maintain healthy dividend pay out 36.2%। Debtor days को भी इम्प्रूव किया है, तो बेहतर साइन है दोस्तों। यहाँ पे कॉन्स में भी देख सकते हैं, स्टॉक इज ट्रेडिंग अपने बुक वैल्यू से नाइन गुने महंगे पे ट्रेड कर रहा है, तो महंगा पे ट्रेड करेगा दोस्तों। अगर स्टॉक वाकई में बेहतर है तो महंगा ट्रेड करेगा। आपको बिल्कुल जब गिरावट मिले तो भी आप विचार बनाएं और इंटर करें। Company might be capitalise the interest cost और प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज हुई है पिछले तीन सालों से, तो इसको आप ध्यान में रखें दोस्तों। प्रमोटर अपने होल्डिंग डिक्रीज कर रही है तो ये बैड साइन भी हो सकता है और गुड साइन भी हो सकता है। कैसे दोस्तों? जैसे मान लीजिए कि होल्डिंग अगर डिक्रीज कर रही है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पब्लिक खरीदारी करने में है, डीआई और एफआई का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो वहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट होना होता है आपको। अगर वहाँ पे एफआई और डीआई की खरीदारी बढ़ रही है तो बिल्कुल अच्छा साइन है दोस्तों। यहाँ पे पीयर कंपनियों में डिटेल देख सकते हैं। पीयर कंपनियों में मोतीलाल ओसवाल का मार्केट कैपिटलाइजेशन सब सबसे ज़्यादा है, इस वजह से सबसे टॉप पे है। और ये देख सकते हैं आई सिक्योरिटी भी है, थर्ड नंबर पे एंजल वन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका, यहाँ पे पीई देख सकते हैं, पीई भी इन दोनों से ज़्यादा है इसका, तो यहाँ इसको भी अपने विचार रखें। यहाँ प्रॉफिट लॉस में सेल्स देख सकते हैं, 1200 करोड़ के करीब सेल्स कर रही थी, जिसको इंक्रीज करके 2022 में 2200 करोड़ के करीब गई है, फिर 3000 करोड़ के करीब। अभी मार्च 24 तक का डाटा आना बाकी है, फिर भी कंपनी ने 3740 करोड़ के करीब सेल्स कर चुकी है, तो बहुत बेहतर सेल्स कर रही है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं, दो करोड़ के करीब नेट प्रॉफिट था, जिसको जनरेट करके 600 करोड़, फिर 800 करोड़ और फिर 1000 करोड़ के करीब प्रॉफिट अपना लेके गई है। तो ये बहुत बेहतर प्रॉफिट जनरेट कर रही है। फर्दर यहाँ पे डिटेल और भी देखना हो दोस्तों तो प्रॉफिट वाले कॉलम में ये टिक करके आप डिटेल चेक कर सकते हैं कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स क्या है। और यहाँ पे देख सकते हैं reported net profit, profit EPS क्या होता है, ये सब डिटेल आप जितना डीप में स्टडी करेंगे उतना आपको बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे स्टॉक प्राइस सीएजीआर देख सकते हैं, पिछले एक साल से 133 और तीन साल से 100 परसेंट के 100 परसेंट के करीब कर रही है। तो अभी गिरावट में अवेलेबल है, उस पर आप विचार बनाएं। यहाँ बैलेंस शीट में रिजर्व एंड बोरोइंग देखना जरूरी होता है दोस्तों, तो वो चीज़ों को हम देख सकते हैं। यहाँ पे 2021 में 1000 करोड़ के करीब रिजर्व कंपनी अपने पास होल्ड कर रही थी और फर्दर 2023 में 2000 करोड़ और फर्दर यहाँ पे 2500 करोड़ के करीब रिजर्व ले गई है, तो ये बहुत बेहतर साइन है। बोरोइंग देख सकते हैं एक हज़ार एक सौ इकहत्तर करोड़ के करीब था और इसको ऐसे ही मेंटेन किया है, थोड़ा सा इंक्रीज किया है यहाँ पे एक हज़ार पाँच सौ पचपन करोड़ के करीब। तो यहाँ बोरोइंग के डिटेल में भी आप जा करके चेक कर सकते हैं कि क्या क्या इसके अंदर है। आप देख सकते हैं इसमें लॉन्ग टर्म बोरोइंग कितनी है, है ना। अभी लॉन्ग टर्म बोरोइंग में इसने बढ़ाया है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग देख सकते हैं यहाँ पे था जो कि जीरो कर चुकी है। अदर बोरोइंग में भी देख सकते हैं, ये अदर बोरोइंग में चल रही थी, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान में रख सकते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप प्रमोटर और F I, D I and public सारे अवेलेबल हैं, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 44% के करीब था और फिर इसको 55% यहाँ माइनस से चेंज किया और ये देख सकते हैं कैसे अपने होल्डिंग को कम किया है प्रमोटर ने। बट ये है कि वहाँ पे एफ आई की एंट्री हुई है, आप देखिए 8% के करीब थे, फिर 16%, फिर 19%, तो एफ आई ने अपना इंक्रीज किया है, तो बेहतर साइन है दोस्तों। डी आई का भी देख सकते हैं ग्यारह दस परसेंट करीब यहाँ पे था और नौ परसेंट, नौ परसेंट, तो ये भी बेहतर साइन है। पब्लिक की होल्डिंग देख सकते हैं, इन्होंने भी डिक्रीज़ किया है और प्रमोटर ने भी डिक्रीज़ किया है, है ना। बट इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे एफ आई का बढ़ा हुआ है। यहाँ पे आप एक एक डिटेल भी चेक कर सकते हैं, प्रमोटर के अंदर कौन-कौन है वो सब डिटेल चेक कर सकते हैं। यहाँ एफ आई में कौन-कौन है ये आप देख सकते हैं। नेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन और स्मॉल कैप वर्ल्ड फंड, है ना, हॉर्नबिल ऑर्चिड इंडियन फंड, ये सब डिटेल अवेलेबल है एफ आई के अंदर में। डी आई में भी देख सकते हैं ये कौन-कौन है, एफ आई, आई सी आई सी है, प्रूडेंशियल है, तो हम म्यूचुअल फंड का डिटेल अलग से चेक कर सकते हैं जा करके। और यहाँ पे आप पब्लिक डिटेल भी देख सकते हैं, पब्लिक डिटेल में भी क्या-क्या है वो सब चीज़ डिटेल आप चेक कर सकते हैं। सो ऐसे और भी अवेलेबल कंटेंट देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आने से एक लाइक कर मुझे मोटिवेट भी कर सकते हैं। हम यहाँ कंपनी की वेबसाइट पे विजिट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं wealth building power of India prime broker, ये ब्रोकर का काम करती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे डिटेल अवेलेबल है। देख सकते हैं ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन है, म्यूचुअल फंड एसआईपी वगैरह कर सकते हैं, लर्न यहाँ सीखने का है, प्रोडक्ट क्या क्या इसके हैं, बिकम पार्टनर वगैरह है, प्राइसिंग है, सपोर्ट है। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ एक फंड में देखते हैं तो म्यूचुअल फंड में आप देख सकते हैं म्यूचुअल फंड में क्या क्या है, एसआईपी कैलकुलेटर वगैरह सारा कुछ प्रोवाइड कर रही है। और यहाँ पे आप ट्रेड वगैरह भी कर सकते हैं, आप क्या अपकमिंग आईपीओ क्या है, इंडाइस क्या है, यूएस स्टॉक है ना, अपना इंडिया का स्टॉक। तो इस तरह से वेबसाइट पे visit करें और काफ़ी कुछ यहाँ सीखने को मिलता है आपको, ये क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कर रही है वो सब डिटेल आपको सीखने को मिलेगा। तो जितना सीखेंगे अपने रिस्क को आप उतना ही कम करेंगे। फर्दर डिटेल चेक करते हैं यहाँ पे। यहाँ पे कुछ की पॉइंट है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। सर्विस ऑफरिंग क्या क्या करती है, the company financial product and service offering include broker broking service, research service and investment advisory, margin trading facility और लोन अगेंस्ट शेयर, शेयर के अगेंस्ट में लोन भी प्रोवाइड करती है, distributor, third party financial product and investor education. यहाँ पे क्लाइंट बेस देख सकते हैं। तो अभी यहाँ देख सकते हैं 2021 के अनुसार 5.3 मिलियन के करीब था और फिर 2022 में आप देख सकते हैं दो, 2022 में 9.2 मिलियन, तो कितना बेहतर ग्रोथ हुआ है यहाँ पे। और फिर 2023 में देख सकते हैं 11.6 मिलियन। तो इस हिसाब से जो लोग बढ़ते जा रहे हैं, रिटेल इसमें इन्वॉल्व होते जा रहे हैं, उस हिसाब से बेहतर प्रॉफिट जनरेट करेगी इन फ्यूचर। 2024 में अभी डाटा कितना ज़्यादा इसमें बढ़ चुका होगा। यहाँ पे देख सकते हैं in has active client base 36.2 total client company compared इतना, तो 36 के बजाय जो है कंपेयर्ड बढ़ा हुआ है। और बानवे परसेंट के करीब ग्रॉस क्लाइंट एडेड है यूजर फ्लैट फ्री प्लान में। तो इस तरह से डिटेल अवेलेबल है। यहाँ पे रेवेन्यू का डिटेल देख सकते हैं। ग्रास ब्रोकिंग से 68 परसेंट रेवेन्यू जनरेट कर रही है। इंटरेस्ट और डिपॉजिट से 16 परसेंट, एंसिलरी ट्रांजेक्शन से 7 परसेंट, डिपॉजिटरी से 6 परसेंट, डिस्ट्रीब्यूशन से 1 परसेंट और अदर से 2 परसेंट। यहाँ पे ग्रॉस ब्रोकिंग रेवेन्यू भी देख सकते हैं। एफ एन ओ से बयासी परसेंट के करीब है, कैश से तेरह परसेंट, कमोडिटी से चार परसेंट और करेंसी से एक परसेंट के करीब है। थर्ड पार्टी प्रोडक्ट का भी है। The company has partnership integrated with various third party products application such as Vested करके है, स्मॉल कैश है, सेंसिबल है और स्ट्रेक है। ये सारे जो है ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, तो ये थर्ड पार्टी भी है इसके साथ। तो यहाँ डिलीवरी पोजीशन भी देख सकते हैं। उन्नीस जनवरी को चौवालीस परसेंट और बीस जनवरी को इक्यावन परसेंट डिलीवरी उठाई गई है। तेईस जनवरी को भी सैंतालीस परसेंट डिलीवरी उठाई गई है। चौबीस जनवरी को पचास परसेंट डिलीवरी और पच्चीस जनवरी को उनचास दशमलव एक परसेंट के करीब डिलीवरी उठाई जा रही है। तो बेहतर डिलीवरी अच्छी उठाई जा रही है दोस्तों। यहाँ पे शेयर होल्डर में प्रमोटर होल्डिंग पेज भी देख सकते हैं, कुछ भी नहीं है, तो ये भी बेहतर साइन है। यहाँ पे पब्लिक शेयर शेयर होल्डिंग में देख सकते हैं, निप्पॉन लाइफ इंडिया ट्रस्टी करके है, इसमें तीन परसेंट के करीब, तीन से चार परसेंट के करीब होल्डिंग है। निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड का स्मॉल कैप वर्ल्ड फंड है, इसका दो परसेंट के करीब होल्डिंग है। और यहाँ पे शेयर की क्वालिटी देख सकते हैं कितना इन्होंने होल्ड किया है। गवर्नमेंट पेंशन फंड ग्लोबल है, उसका भी एक one point one two percent के करीब है। हॉर्नबिल ऑर्चिड इंडिया फंड है जिसके पास नौ लाख शेयर हैं और ये परसेंटेज देख सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग भी देख सकते हैं। निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड है, इन्होंने अपना इतना होल्डिंग किया है। और निप्पॉन इंडिया वैल्यू है, टाटा इक्विटी फंड है और निप्पॉन स्मॉल कैप है। तो ये जितने म्यूचुअल फंड में एस I P वगैरह करते हैं वो सारे पैसे इस तरह के स्टॉकों में इन्वॉल्व होता है। केनरा रोबेको स्मॉल कैप है, उन्होंने भी अपना इसमें होल्डिंग किया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा डिटेल अवेलेबल है। ये मोतीलाल ओसवाल है, Investo India small cap fund है। यहाँ पे देख सकते हैं Motilal Oswal large and mid cap है। इस तरह से Nippon India equity hybrid fund है। तो बहुत सारा अवेलेबल दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे बंधन स्मॉल कैप है, है ना। आप जाइए डिटेल चेक करिए। यूनियन स्मॉल कैप फंड है। इस तरह से बहुत सारे डिटेल अवेलेबल हैं। म्यूचुअल फंड वालों ने तो बेहतर भरोसा जताया है और ये काफ़ी लंबी लिस्ट है दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं। ICICI Prudential Nifty small cap है, कोटक का है, एचडीएफसी का है। तो एक बार कॉर्पोरेट एक्शन देख सकते हैं। बोनस हिस्ट्री, कंपनी ने अभी तक बोनस प्रोवाइड नहीं किया है। स्टॉक स्प्लिट भी देख सकते हैं यहाँ पे, फेस वैल्यू टेन का है तो फर्दर इसमें अभी स्टॉक स्प्लिट नहीं हुआ है। 2021 में साढ़े सात रुपये का प्रोवाइड किया है, फिर 2021 में पाँच रुपये पंद्रह पैसे का, 2021 में सात रुपये पाँच रुपये सत्तर पैसे का, तो तीन बार तो 2021 में डिविडेंड प्रोवाइड किया है। 2022 में देख सकते हैं अप्रैल 2022 में सात रुपये का, फिर मई 2022 में दो रुपये पच्चीस पैसे का, जुलाई 2022 में सात रुपये पैंसठ पैसे का और फिर अक्टूबर 2022 में नौ रुपये का। तो चार बार तो 2022 में डिविडेंड प्रोवाइड किया है। और 2023 में देख सकते हैं जनवरी में 2023 में नौ रुपये साठ पैसे का, फिर मार्च में नौ रुपये साठ पैसा, फिर जून में चार चार रुपये का, फिर जुलाई में 2023 में नौ रुपया पच्चीस पैसे का और फिर फर्दर आप देख सकते हैं अक्टूबर 2023 में बारह रुपया सत्तर पैसे का। तो पाँच बार 2023 में डिविडेंड प्रोवाइड, डिविडेंड के लिए बेहतर कंपनी दिख रही है दोस्तों। अभी आप 24 का भी डाटा देख सकते हैं, 24 में जो अभी जनवरी में ही बारह रुपया सत्तर पैसे का इंटरिम डिविडेंड प्रोवाइड किया है। में भी पाँच बार डिविडेंड प्रोवाइड करे, मार्च में दे सकती है, जून जुलाई और अक्टूबर इस तरह से चल रहा है इसका। जनवरी में अभी दिया है, तो इस तरह से मार्च जून और जुलाई अक्टूबर इस तरह से चार बार और डिविडेंड दे सकती है। कंपनी के ऊपर डिपेंड कर रहा है दोस्तों वो कितना बेहतर इनकम कर रही है, उसी हिसाब से डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है। तो डिविडेंड के हिसाब से बेहतर कंपनी है दोस्तों। अगर डिविडेंड आपको चाहिए प्रॉपर साल में पाँच बार डिविडेंड प्रोवाइड होता रहे तो आप अच्छा इन्वेस्ट कर सकते, डिविडेंड का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सपोर्ट लेवल देख देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट लेवल क्या क्या बन सकते हैं। तो सबसे कंपनी तो ऑलरेडी बीस परसेंट गिरावट पे अवेलेबल है, तो फर्स्ट एस I P आप कर सकते हैं, second S I P, third S I P, इस टाइप से आप दोस्तों सपोर्ट लेवल पे कंसीडर कर सकते हैं। जैसे कि दो हज़ार पाँच सौ सैंतीस का पहला सपोर्ट लेवल जनरेट हो रहा है और दूसरा सपोर्ट लेवल जनरेट हो रहा है टू टू थ्री फाइव का। फर्दर गिरावट दर्ज करती है कंपनी तो टू जीरो सिक्स जीरो का सपोर्ट लेवल जनरेट हो रहा है और एक अच्छी गिरावट जनरेट हो रही है चालीस परसेंट के करीब, तो दोस्तों वन नाइन सेवन एट का सपोर्ट लेवल जनरेट हो रहा है। ये वीडियो मात्र लर्निंग पर्पज के लिए बनाई जा रही है, ऐसी किसी भी तरह से खरीदारी या रिकमेंडेशन ना समझें। खरीदारी से पूर्व आप अपनी स्टडी जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना महत्वपूर्ण सुझाव देना ना भूलें। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और स्टॉक या इन्वेस्ट की जानकारी के साथ। सो थैंक यू दोस्तों।